गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम लोग 2023 के बोर्ड एग्ज़ाम में जो प्रश्न पूछे गए थे उसके ऑब्जेक्टिव का हल जानेंगे। और मेरे पास set G है तो set G से ही मैं हल बता रहा हूँ। और आपके पास जो भी सेट होगा आप कोशिश कीजिएगा उसके सही पेज को खोल करके इससे अपना आंसर शीट मिलान कर लीजिएगा। ए बी सी डी कोई भी सेट हो, बस उसमें बात यही है कि क्वेश्चन वही रहेगा, सिर्फ उसका नंबर चेंज रहेगा। मतलब यह है कि मान लीजिए कि हमारे पास यहाँ पर जी सेट है, ठीक है, और जी सेट में जैसे कि पहला सवाल दिया हुआ है कि एक अर्धवृत्त जिसकी त्रिज्या थ्री आर है तो उसकी परिमिति क्या होगी। तो यहाँ तो यह सवाल जो है एक नंबर में है। हो सकता है आपका सेट ए है उसमें कहीं यह चालीस में हो, सेट बी है उसमें कहीं छप्पन में हो, लेकिन यही सवाल होगा। इसीलिए आप लोग इसको बढ़िया से देखिए और इसके अनुसार आप अपने आप खुद ही मिलान कर सकते हैं। मिला लीजिएगा कि आपका कितना ऑब्जेक्टिव सही है, ठीक है। चलिए मैथ का हम शुरू करते हैं और set G है, जी के हिसाब से मैं आंसर बता रहा हूँ, ठीक है। आइए पहला क्वेश्चन है आज का कि एक अर्धवृत्त जिसकी त्रिज्या <clears throat> थ्री आर है तो उसकी परिमिति क्या होगी। त्रिज्या थ्री आर है। अब रहा बात की ऑब्जेक्टिव का आंसर मिलान करना है, बना पाना संभव तो है लेकिन समय लंबा वीडियो होगा जिसके कारण आपको परेशानी होगी, इसीलिए केवल मैं आपका इसका आंसर बता दे रहा हूँ और आप लोग इसी हिसाब से इसका आप लोग मैच कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन है, एक अर्धवृत्त जिसकी त्रिज्या थ्री आर है तो उसकी परिमिति क्या होगी। ध्यान रखेंगे लोग, तो इसका आंसर होगा यह बी नंबर, अर्थात three pi r plus six r, ठीक है। चलिए दूसरा सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है। तो आपको हम बताए थे पिछला वीडियो में, जब समय मिलना नहीं फिर भी जितना मिला आपको बताए थे, प्रायिकता जीरो से लेकर एक के बीच में होनी चाहिए। अगर एक से ऊपर कुछ भी होगा तो आपका प्रायिकता नहीं होगा, समप्रायिक नहीं होगा, चाहे माइनस में भी होगा तो समप्रायिक नहीं होगा। तो इस हिसाब से यदि देखा जाए तो दो दशमलव पाँच जो कि ऐसे भी एक से ज़्यादा है, इसलिए इसका राइट आंसर होगा बी, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, ध्यान देंगे लोग कैसे कह रहा है यहाँ पर क्वेश्चन कि यदि घटना ई की पूरक घटना ई डैश की पूरक हो तो निम्नलिखित में से कौन सा सही है। तो इसका भी हम बताए थे आपको कि उस दिन बता रहे थे कि प्रोबेबिलिटी ऑफ ई जोड़ प्रोबेबिलिटी ऑफ ई डैश की प्रायिकता का मान हमेशा एक होता है, आपको बताया गया था।
तो इस हिसाब से भी आप देख सकते हैं कि probability of E, probability of E dash का मान हमेशा कितना होता है जी, वो एक। तो इस हिसाब से देखा जाए तो तीसरा का राइट आंसर सी होगा। ठीक है, चलिए इसके बाद चौथा सवाल कह रहा है एक पासे को, पासे की एक फेंक में दो नहीं आने की प्रायिकता क्या होगी। दो नहीं आने की कह रहा है, बात का ध्यान रखेंगे। इसको भी इस फार्मूला भी बनाया जा सकता है। तो इसका राइट आंसर होगा पाँच बट्टा छः। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर पाँच कह रहा है अच्छी तरह से फेंटे गए बावन ताश की गड्डी में से एक यादृच्छाया एक पत्ता खींचा गया, इसके काले रंग के बादशाह होने की प्रायिकता क्या होगी। ध्यान देंगे लोग, तो बावन पत्तों की गड्डी है, काला रंग का बादशाह, तो काला रंग का बादशाह दो ठो होता है, तो काला रंग का बादशाह हो गया दो गो, और कुल पत्ता होगा कितना, बावन। ठीक है, कोई दिक्कत? तो इस हिसाब से इसको आप काट दीजिए तो आपका कितना हो जाएगा छब्बीस, यानी कि एक बट्टा छब्बीस इसका राइट आंसर होगा। तो इसीलिए इसका ऑप्शन बी करेक्ट होगा। ठीक है, अब आइए क्वेश्चन नंबर छः पर थोड़ा हम लोग ध्यान देंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है यदि चौबीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, इकतीस, चौंतीस, एक्स, सैंतीस, चालीस, बयालीस, पैंतालीस, पचास की माध्यिका पैंतीस है तो एक्स का मान क्या होगा। बहुत बार इस तरह का सवाल आपको पढ़ाया गया होगा। तो माध्यिका का फॉर्मूला लगा करके आपको बताया था कि आरोही क्रम में सजा लीजिएगा और उसके बाद एक इधर से एक इधर से काटिएगा, काटने के बाद जो आएगा उसी हिसाब से माध्यिका का मान रख लेंगे, एक्स का वैल्यू निकल जाएगा। तो इस हिसाब से देखा जाए तो छठा का जो राइट आंसर होगा थर्टी फाइव यानी कि पैंतीस, यानी कि एक्स का मान कितना होगा पैंतीस। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन सात नंबर कह रहा है संचयी बारंबारता सारणी में निम्नलिखित में से किसके निर्धारण में उपयोगी होता है। तो संचयी बारंबारता सारणी, तो संचयी बारंबारता सारणी में आप सब कोई जानते हैं कि पूरे सांख्यिकी में माध्य माध्य बहु, माध्यक बहुलक में एक संचयी बारंबारता वाला जो काम है सिर्फ हम लोग माध्यक में करते हैं, यानी कि माध्यक निकालना हो तो आपको संचयी बारंबारता निकालना पड़ता है। ठीक है, इसीलिए इसका आंसर कितना होगा बी, यानी कि सातवां का आंसर क्या होगा बी माध्यिका। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन ध्यान देंगे। कह रहा है माध्य माध्यक और बहुलक में कौन सा संबंध सत्य है। आपको हाल फिलहाल में हम बताए थे, नहीं पता हो तो पिछला वीडियो उठाकर देख लीजिएगा। आपको बताए थे कि बहुलक बराबर तीन गुने माध्यिका घटाव दो गुना समानांतर माध्य बताया गया था। मेन फार्मूला यही है, इसी को कभी इधर उधर पलट देता है, तो इस हिसाब से इसी फार्मूला के आधार पर है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो सात नंबर आठ नंबर जो सवाल है, आठ नंबर का जो राइट आंसर होगा वह आपका हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, कोई दिक्कत? चलिए अब नौ नंबर सवाल देखा जाए कैसे। नौ नंबर कह रहा है निम्नलिखित वितरण का बहुलक वर्ग क्या है। यह भी सवाल हम उस दिन आपको पढ़ाए थे, बताए थे जी, मैथ के एग्जाम के एक दिन पहले हम वीडियो डाले थे, आप ध्यान दीजिएगा। फर्क क्या है इसका, सिर्फ यहाँ पे वर्ग अंतराल और बारंबारता अलग है, लेकिन क्वेश्चन यही था, यही डाला गया था, यही बताया गया था। ठीक है, खैर तो आपको बताया गया होगा इसमें कि सबसे ज़्यादा जिसकी बारंबारता होती है वही वर्ग अंतराल बहुलक वर्ग होता है। तो इस हिसाब तो इस हिसाब से देखा जाए तो सबसे अधिक बारंबारता पैंतालीस है और पैंतालीस का वर्ग अंतराल है बीस से तीस, तो इसका राइट आंसर होगा बीस से तीस, यानी कि बी नंबर। ठीक है, अब आइए दस नंबर सवाल है, ध्यान देंगे लोग। दस नंबर सवाल है कि x plus two, two x plus three, four x plus five, five x plus two का माध्य अठारह है, तो x का मान क्या होगा। तो इसको जब मान रख करके बनाइएगा तो इसका राइट आंसर होगा पाँच। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। ग्यारह नंबर सवाल है बिंदु पंद्रह आठ की मूल बिंदु से दूरी क्या होगी। तो मूल बिंदु से दूरी निकालने का फॉर्मूला आपको बताया गया है, तो इसलिए जब फार्मूला का यहाँ रखेंगे तो इसका आंसर आएगा सत्रह, इसलिए ग्यारह का सी। ठीक है, फिर देखेंगे बारह नंबर करा सरल रेखा y बराबर टू एक्स माइनस थ्री का आलेख नीचे दिए में से किसी बिंदु से होकर गुजरती, किस बिंदु से होकर गुजरती है। सरल रेखा की बात हो रही है तो इस हिसाब से इसका राइट आंसर होगा पाँच कौमा सात, यानी कि डी नंबर। ठीक है, अब आइए क्वेश्चन नंबर तेरह देखा जाए। कह रहा है कि x अक्ष पर वह बिंदु जो बिंदु माइनस दो कौमा जीरो छः कौमा जीरो से सम दूरस्थ हो, ठीक है, मतलब बराबर दूरी पर स्थित हो, तो मान रख किसको भी जब बनाइएगा तो इसका आंसर होगा बी, अर्थात दो कौमा जीरो। ठीक है, चौदह नंबर सवाल, <clears throat> y अक्ष से बिंदु तेरह कौमा पंद्रह की दूरी है, y अक्ष से निकालना है। ठीक है, तो y अक्ष से जब कह रहा है दूरी निकालने के लिए, तो दूरी जब निकालिएगा तो इसका राइट आंसर होगा ए, यानी कि तेरह। इस देखा जाए। अब पंद्रह नंबर सवाल है कि किसी वृत्त के व्यास के सिरों के निर्देशांक दस कौमा माइनस दस कौमा छः और छः कौमा माइनस दस हों तो वृत्त के केंद्र के निर्देशांक होंगे। आपको वृत्त के केंद्र का निर्देशांक निकालना है, यानी कि वृत्त के केंद्र के निर्देशांक के बारे में भी आपको बताया गया होगा, जब निकालिएगा तो इसका राइट आंसर होगा सी। ठीक है।
अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर सोलह कि यदि किसी त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक दो कौमा चार जीरो कौमा छः तथा चार कौमा माइनस एक हों तो त्रिभुज के केंद्रक के निर्देशांक होंगे। सोलह नंबर सवाल है, तो सोलह नंबर सवाल का आंसर होगा, ठीक है, ए नंबर यानी कि दो कौमा तीन। समझ गए। सत्रह नंबर सवाल करे बिंदु तेरह कौमा उन्नीस से एक्स अक्ष पर डाले गए लंब की लंबाई क्या होगी, तो इसका आंसर होगा बी उन्नीस। ठीक है, अब आइए अगला सवाल देखा जाए, अट्ठारह नंबर सवाल। ठीक है, तो अट्ठारह नंबर सवाल है कि बिंदु माइनस दो कौमा आठ माइनस छः कौमा चार को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु किस चतुर्थांश में होंगे। तो चतुर्थांश निकालने के लिए भी कि किस चतुर्थांश में है, इसके लिए भी आपको फॉर्म बहुत पिछला वीडियो जो एग्जाम के दो तीन दिन पहले हम बना के डाले थे उसमें पूरा डीपली समझाए थे कि किस चतुर्थांश में है। तो देखिए इसको पूछ रहा है किस चतुर्थांश में, अठारह नंबर, तो इसका अर्थ यह है कि इसका आंसर होगा बी, द्वितीय चतुर्थांश में। ठीक है, अब आइए उन्नीस नंबर सवाल है कि P zero comma zero Q आठ कॉमा जीरो एवं आर जीरो कॉमा बारह किसी त्रिभुज पी क्यू आर के शीर्ष हैं तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा। क्षेत्रफल निकालना है, बताया गया था आपको, बहुत बढ़िया तरह से हमको आशा है कि आप सभी लोग बनाए होंगे। तो इसका आंसर निकलेगा बी यानी कि फोर्टी एट अड़तालीस। ठीक है, अब आइए बीस नंबर सवाल देखा जाए, किसी त्रिभुज के शीर्ष शीर्ष बिंदुओं के निर्देशांक जीरो कॉमा छः जीरो जीरो और आठ कॉमा जीरो हों तो त्रिभुज की परिमिति क्या होगी। यहाँ परिमिति कह रहा है और यहाँ पे क्षेत्रफल कह रहा था, ये भी आपको बताया गया था। देखिए तो इसका जब आप लोग हल कीजिएगा तो इसका आएगा आंसर चौबीस, यानी कि बी जो होगा बिल्कुल राइट आंसर होगा। इक्कीस नंबर, द्विघात समीकरण x square plus four x plus b बराबर जीरो के विवेचक हैं। विवेचक यानी डी का मान निकालना है, बहुत बार बताया गया है, b square minus four a c. ठीक है, तो इक्कीस का आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, बाईस नंबर ई देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन समानांतर श्रेणी में है। ये भी सवाल आपको बताए थे, हाल फिलहाल में आपको बताया गया था और पिछला वीडियो में भी इस सवाल को टच किया गया था। तो पूछ रहा कौन समानांतर श्रेणी में, तो समानांतर श्रेणी क्या है, जिसका सर्वांतर समान है वह एपी में होगा। तो इसलिए जब इसको आप निकालिएगा तो इसका राइट आंसर आपको आएगा डी। ठीक है, यानी कि बाईस का क्या होगा डी। अब आइए तेईस नंबर सवाल पूछ रहा है समानांतर श्रेणी रूट अठारह रूट पचास रूट अंठानवे रूट एक सौ बासठ के सार्वंतर का मान क्या होगा, यानी कि आपको डी का मान निकालना है कि डी का मान क्या होगा। आई बात समझ में। तो डी का मान जब निकालिएगा तो आपको पता चल जाएगा कौन सा होगा। खैर हम बता देते हैं कि तेईस का जो होगा वह होगा दो रूट दो सार्वंतर निकलेगा, यानी कि बी जो होगा राइट आंसर होगा। ठीक है, चौबीस और ए पी इतना इतना का ग्यारहवां पद, यह सेम यही सवाल हम एग्जाम के दो तीन पहले वाले वीडियो में बनाए थे, उसमें भी ग्यारहवां पद निकाला गया था, इसमें भी ग्यारहवां पद निकालना है। ग्यारहवां पद आराम से आप निकाल लीजिएगा, कोई निकाल लिए होंगे, हमको कोई दिक्कत नहीं लग रहा है। तो चौबीस का सवाल जो होगा इसका आंसर जब आप निकालिएगा तो आएगा ग्यारहवां पद बत्तीस, यानी कि इसका राइट आंसर होगा सी। ठीक है, पच्चीस नंबर सवाल करा कि यदि किसी समानांतर श्रेणी का एनवा पद आठ एन माइनस दो हो तो उस एपी का सातवां पद क्या होगा। सातवां पद है ना, तो सातवां पद आप लोग आराम से निकाल लिए होंगे। तो सातवां पद जब आप निकालिएगा तो इसका आएगा पच्चीस का चौवन आएगा, यानी कि पच्चीस का आंसर होगा ए नंबर। ठीक, अब आइए छब्बीस नंबर सवाल देखा जाए। यदि किसी समानांतर श्रेणी ए तीस ए माइनस ए बीस का बराबर पचास हो तो सार्वंतर क्या होगा, यानी कि तीसवां पद और बीसवां पद का अंतर पचास दिया हुआ है। ठीक है, तो तीसवां पद और बीसवां पद का जब अंतर पचास है तो सार्वंतर कह रहा है निकालने के लिए, तो जब आप सार्वंतर निकालिएगा तो इसका आएगा पाँच, यानी कि छब्बीस का सी जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, सत्ताईस, यदि two x minus one three x plus two six x minus one किसी समानांतर श्रेणी के क्रमागत तीन पद हैं तो एक्स का मान क्या होगा। ठीक है, तो आपको यहाँ पे एक्स का मान निकालना है, एपी का ही क्वेश्चन है। ठीक है, तो इसका जो आप निकालिएगा तो इसका आएगा तीन, कितना आएगा तीन, यानी कि ए जो होगा वो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अब आइए अट्ठाईस नंबर सवाल। ठीक है, यह set G है तो आप यह नहीं सोचेंगे कि हमारा सेट ए है तो उससे यह मैच नहीं करेगा। हाँ, यह नंबर मैच नहीं करेगा। जैसे यहाँ पे सवाल है समानांतर श्रेणी दो छः दस चौदह डॉट डॉट बेरासी में पदों की संख्या है, पदों की संख्या निकालनी है, तो यह सवाल आप में भी होगा, कोई भी सेट हो। लेकिन अब रहा बात कि यह जी नंबर सेट है, देख रहे हैं यहाँ जी भी लिखा हुआ है, तो जी नंबर सेट में यह सवाल अट्ठाईस में हो सकता है आपका ए हो बी हो सी हो, उसमें कहीं और होगा, लेकिन होगा तो जरूर। खैर उस हिसाब से आप मिला लीजिएगा। करा समानांतर श्रेणी दो छः दस चौदह डॉट डॉट में बेरासी में से पदों की संख्या क्या है, अर्थात एन का मान निकालना, ये भी सवाल आपको बताया गया था। ठीक है, तो इस हिसाब से देखा जाए जब निकाला जाएगा तो अट्ठाईस का जो राइट आंसर आएगा वह इक्कीस होगा, यानी कि बी जो होगा वह करेक्ट होगा। उनतीस, समानांतर श्रेणी बत्तीस तिरसठ चौवन में से कौन सा पद शून्य है, आपको बताना है कि कौन सा पद शून्य है। ठीक है, एपी का सवाल है, तो उनतीस नंबर सवाल का राइट आंसर होगा नौवां पद, यानी कि बी नंबर सवाल, बी नंबर जो ऑप्शन होगा करेक्ट होगा। तीस, बिंदुओं A cos theta comma zero A फिर दे रहा है zero comma A sine theta के बीच की दूरी क्या होगी। दूरी सूत्र का आपको प्रयोग कर लेना है, और दूरी सूत्र का जब आप प्रयोग करिएगा तब इसका राइट आंसर आएगा टू ए, नहीं नहीं सॉरी टू ए नहीं आएगा, बल्कि इसका राइट आंसर होगा ए, यानी कि तीस का जो ऑप्शन है ए वह करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अब आइए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, इकतीस नंबर करा one minus sine to the power four theta बराबर, मैंने आपको बताना है कौन सा होगा। तो ये भी एकदम आसान सवाल है, आपको मन करता है plus A square minus B square पर लेकर चले जाइए, या फिर दूसरा भी फार्मूला लगा के इसको आराम से आप बना सकते हैं। तो इकतीस नंबर को जब आप हल कीजिएगा तो इकतीस का आएगा यह cos square theta into one plus sine square theta, यानी कि ए नंबर जो होगा वो आपका राइट आंसर होगा। <coughs> बत्तीस, त्रिभुज ए बी सी में एक्स वाई क्रमशः भुजाओं ए बी और ए सी पर दो बिंदु हैं, ठीक है, तथा एक्स वाई समानांतर बी सी है। यदि एक्स ए एक्स समानुपाती है किसके, एक्स बी बराबर दो अनुपात तीन हो तो ए वाई अनुपात वाई सी का मान क्या होगा। इसको तो समझिए आधारभूत अनुपातिकता पर में आप जब पढ़ते हैं तो उसमें इसको बताया गया था आपको। तो बत्तीस का जो आंसर होगा जब आप मान रख करके बनाइएगा तो इसका आएगा दो अनुपात तीन, यानी कि बी नंबर जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, फिर कह रहा है दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात इतना है तो संगत माध्यिकाओं का अनुपात क्या होगा। ये भी एक थ्योरम है, आपको बताया भी गया था कि क्षेत्रफल का दिया हो, माध्यिका कहे भुजा कहे, तो इस दोनों का आप रूट कर दीजिएगा, जो आएगा सो आंसर हो जाएगा। तो ऐसे भी देखिए एक सौ इक्कीस और चौंसठ का वर्गमूल करेंगे तो एक सौ इक्कीस का ग्यारह और चौंसठ का हो गया आठ, हल कीजिएगा तो ग्यारह अनुपात आठ, यानी कि ए जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखा जाए चौंतीस नंबर सवाल। ठीक, मैं यही कहूँगा अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और, और दोस्तों के पास भी शेयर कीजिए कि वो भी कम से कम अपना ऑब्जेक्टिव को लेकर के संतुष्ट जरूर हो जाए कि हमारा जो ऑब्जेक्टिव है वह इतना ज़रूर सही है। ठीक है, आइए थर्टी फोर करा दो समरूप त्रिभुजों की परिमाप क्रमशः तीस सी एम और बीस सी एम है। यदि पहले त्रिभुज की एक भुजा की लंबाई अठारह सी एम हो तो दूसरे त्रिभुज की संगत भुजा की लंबाई क्या होगी। ठीक है, तो इसका राइट जो आंसर होगा वह होगा दस सी एम, यानी कि तैंतीस का तैंतीस नहीं चौंतीस नहीं सॉरी चौंतीस को जब आप हल कीजिएगा तो इसका राइट आंसर आएगा बारह, यानी कि डी नंबर जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। ठीक है, अब आइए अब अगला क्वेश्चन देखा जाए। कोई सवाल छूट गया क्या? नहीं नहीं, ठीक है ठीक है, आगे देखा जाए पैंतीस नंबर। तो पैंतीस नंबर सवाल कह रहा है एक त्रिभुज का क्षेत्रफल छत्तीस रूट दो सेंटीमीटर स्क्वायर है तो इसकी भुजा क्या होगी। ठीक है, इसको भी जब आसानी से आप हल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो पैंतीस का जो होगा वह बारह सी एम आएगा, यानी कि सी जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अब आइए छत्तीस, दो प्रतिच्छेदी वृत्तों की उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाओं की संख्या क्या होगी? प्रतिच्छेदी यानी कि सवाल आपको उस दिन हम वीडियो में बनाए थे और आपको बताए थे, एक वृत्त यहाँ ले लीजिए और प्रतिच्छेदी एक वृत्त यहाँ ले लीजिए, तो स्पर्श रेखाओं की संख्या तो एक इधर से निकलेगी एक इधर से निकलेगी, उस वीडियो में बताया गया था, ध्यान दीजिए। तो इसलिए एक इधर एक इधर, ठीक है, यानी कि राइट आंसर होगा छत्तीस का बी, यानी कि दो गो स्पर्श रेखा हम लोग इस पर खींच सकते हैं, करेक्ट। अब आइए सैंतीस नंबर सवाल देखा जाए। सैंतीस कह रहा है एक वृत्त जिसकी त्रिज्या सात सी एम है, बाह्य बिंदु पी से स्पर्श रेखा पी टी की लंबाई चौबीस सी एम है, यदि ओ केंद्र का वृत्त है तो ओ पी की लंबाई क्या होगी? सैंतीस निकालने के बाद इसका आंसर आएगा अठारह, यानी कि डी नंबर ऑप्शन जो होगा वह बिल्कुल सही होगा, ठीक है। अब आइए अब अगला क्वेश्चन देखा जाए कैसे। क्वेश्चन नंबर अड़तीस कह रहा है किसी बाह्य बिंदु पी से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाई सत्रह सी एम है, तो पी से उस वृत्त पर खींची गई दूसरी स्पर्श रेखा की लंबाई क्या होगी? ठीक है, तो ध्यान देना है किसी बाह्य बिंदु पी से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाई सत्रह सी एम है, तो उसी पी से दूसरी स्पर्श खींची गई दूसरी स्पर्श रेखा की लंबाई क्या होगी? अड़तीस नंबर सवाल है, ध्यान देना है। तो आपको बताया गया है, थ्योरम है कि किसी बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाइयां समान होती हैं। तो जब एक स्पर्श रेखा सत्रह सी एम है तो दूसरी भी स्पर्श रेखा कितनी होगी? सत्रह सी एम, यानी कि राइट आंसर क्या होगा इसका? सी। ठीक है, तो अड़तीस का हो गया सी। आइए आगे देखा जाए इसके बाद उनचालीस नंबर सवाल, यदि सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले किसी वृत्त के लघु खंड लघु वृत्त खंड का क्षेत्रफल चौदह सेंटीमीटर स्क्वायर है तो दीर्घ वृत्त खंड का क्षेत्रफल क्या होगा? त्रिज्या दिया हुआ है, आराम से निकाल सकते हैं आप लोग। तो उनचालीस का जो होगा आएगा आंसर वो होगा एक सौ चालीस, यानी कि ए नंबर जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। चलिए चालीस, एक वृत्त का क्षेत्रफल एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर है तो इसका व्यास क्या होगा? क्षेत्रफल दिया, त्रिज्या निकाल लीजिए, उसको डबल कर लीजिए, व्यास हो जाएगा। और ऐसे भी बहुत पॉपुलर सवाल है, आठवां क्लास में से पढ़ते आप लोग आ रहे हैं, तो ऐसे भी सब कोई हम लोग जानते हैं कि इसका हमेशा एक सौ चौवन का जो त्रिज्या होता है सात निकलता है, तो सात का दुगुना कर लिए तो चौदह सेंटीमीटर, यानी कि ए नंबर जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। इकतालीस, दो रैखिक समीकरणों के लेखा चित्र यदि संपाती हों तो उनके कितने हल होंगे? संपाती, तो संपाती का मतलब आपको बताया गया होगा, ठीक है। तो संपाती का मतलब होता है कि जैसे कि मान लीजिए एक रेखा अगर इसे जाती है तो दूसरी रेखा भी इसी पे जाएगी, दोनों रेखाएं एक दूसरे के ऊपर होंगी, तो जब एक दूसरे के ऊपर होंगी तो जितना कटेगा वही हल होगा, तो ये तो लगातार ऊपर है, तो इसको गिना थोड़े जा सकता है, इसीलिए इसका आंसर होगा अनगिनत हल, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, कोई दिक्कत? अब आइए अब क्वेश्चन नंबर बयालीस देखा जाए। ठीक है, बयालीस देखिए, करा समीकरण two x minus y minus three बराबर जीरो एवं बारह x plus seven y minus five बराबर जीरो के आलेख कितने प्रकार की सरल रेखाएं हो सकती हैं। इसी से मिलता जुलता सवाल है, आराम से आप बना सकते हैं। बयालीस को जब आप देखिएगा ध्यान दे करके, ऐसे भी नहीं तो ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू, सी वन बटे सी टू करके आराम से निकाल लीजिए। तो जब हल कीजिएगा तो इसको आएगा प्रतिच्छेदी सरल रेखा, यानी कि राइट आंसर होगा बयालीस का सी, करेक्ट। चलिए, एक्स माइनस वाई बराबर जीरो का आलेख कैसी सरल रेखा पर होगी? बहुत पॉपुलर सवाल है, तैंतालीस का, ध्यान दीजिएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, मूल बिंदु से जाती हुई, यानी कि सी जो होगा करेक्ट आंसर होगा। चौवालीस देखा जाए, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन द्विघात समीकरण है। द्विघात समीकरण कई बार बताया गया है। द्विघात समीकरण निकालने के लिए चौवालीस का बी एकदम करेक्ट आंसर होगा, ध्यान रखिएगा, निकाल कर भी आप देख सकते हैं द्विघात समीकरण, है ना। चलिए पैंतालीस, यदि समीकरण two x square plus p x minus three बराबर जीरो का एक मूल माइनस तीन है तो पी का मान क्या होगा। पी का मान निकालना है, एक मूल दिया हुआ है, अल्फा बीटा का प्रयोग करके आसानी से निकाल सकते हैं, चाहे दूसरा भी विधि से बना सकते हैं, बताया गया है। तो जब आप पी का मान निकालिएगा तो इसका आएगा पाँच, यानी कि दूसरा बी, पी का मान क्या हो जाएगा, बी नंबर जो ऑप्शन होगा वह करेक्ट होगा। ठीक है, अब आइए छियालीस नंबर सवाल। तो छियालीस नंबर सवाल कर रहा है के के किन मानों के लिए द्विघात समीकरण nine x square plus three k x plus four बराबर जीरो के मूल वास्तविक और समान होंगे। तो वास्तविक और समान कब होता है, जब डी का मान जीरो। ठीक है, तो डी का मान जीरो होता है तब। अब रहा बात कि आपको के का मान निकालना है, तो इसी फॉर्मूले पर रख के हम लोग बना लेंगे। तो छियालीस नंबर जो सवाल है उसका अगर मान रख करके आप बनाइएगा तो छियालीस का जो सही आंसर आएगा वह प्लस माइनस चार आएगा, यानी कि इसका राइट आंसर होगा ए। ठीक है, अब आइए सैंतालीस नंबर सवाल देखा जाए। तो सैंतालीस नंबर सवाल है, यदि x square plus three p x plus two p square बराबर जीरो के मूल अल्फा और बीटा हो तो alpha square plus beta square बराबर पाँच हो तो पी का मान क्या होगा। सैंतालीस नंबर सवाल का जब मान रखिएगा, उसी से इसी तरह का एक मिलता जुलता ये भी सवाल है, तो इसका जो हल आएगा वह आएगा प्लस माइनस एक, यानी कि सी जो होगा वह सैंतालीस का करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अब आइए अब अड़तालीस देखा जाए।
करा है द्विघात समीकरण A x square plus P x P square plus x square minus Q square बराबर जीरो के मूल होंगे। मतलब आपको बताना है कि इसका मूल क्या होगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो जब इसको आप हल कीजिएगा तो इसका आएगा ए नंबर सवाल, ए नंबर अर्थात ए स्क्वायर पी स्क्वायर बट्टा क्यू स्क्वायर, ठीक है, कोई दिक्कत। अब आइए उनचास करा द्विघात समीकरण एक्स स्क्वायर माइनस पंद्रह एक्स प्लस पचास बराबर जीरो के मूलों के योग और गुणनफल का अनुपात क्या होगा। अनुपात बताने के लिए आपको बताए थे कि आप क्या कीजिएगा, जो पहले कहेगा जैसे योग निकाल लीजिएगा अल्फा प्लस बीटा तो ऊपर रखिए, गुणनफल नीचे रखिए, और उसके बाद कटने वाला हो तो काट करके इसका अनुपात निकाल लीजिए। तो इसका जो आंसर आएगा वह तीन अनुपात दस आएगा, यानी कि ए नंबर जो होगा वो इसका राइट आंसर। पचास का करा द्विघात समीकरण के मूल माइनस पाँच और माइनस दस है, द्विघात समीकरण क्या होगा, बहुत बार बताया गया आप लोगों को। तो उनचास का जो होगा वह राइट आंसर होगा यह x square plus c x plus five बराबर जीरो, यानी कि ए जो होगा पचास का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। इक्यावन रामबाण एकदम रूट इक्यासी बटा दो एक है, परिमेय की अपरिमेय। कई बार बताया गया कि जिसका रूट हट जाता है परिमेय हो जाएगा, रूट नहीं हटेगा अपरिमेय होगा। ऐसे भी देख सकते हैं रूट इक्यासी का मान नौ बट्टा दो, नौ बट्टा दो रूट हट गया, यानी कि परिमेय संख्या इक्यावन का हो गया ए। कोई दिक्कत? चलिए आगे बढ़ा जाए। करा कि क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू बावन, एक सौ बानवे के अभाज्य गुणनखंडों में दो का अधिकतम घातांक क्या होगा। गुणनखंड तोड़ लीजिए, दो का पावर कितना आता है देख लीजिए। तो बावन नंबर में ध्यान दिया जाए तो बावन नंबर में दो का घात यानी कि छः होगा। अधिकतम घातांक पूछना, घातांक क्या होगा, तो यानी कि छः, यानी कि बावन का सी करेक्ट होगा। तिरपन, यदि भाग विधि एल्गोरिथम ए बराबर बी क्यू प्लस आर में ए का मान बहत्तर, क्यू का मान आठ बराबर तथा आर का मान जीरो हो तो बी का मान क्या होगा। कई बार आराम से फार्मूला यहाँ दिया ही है, मान रख लीजिए, बना लीजिए, ठीक है। तो जब इसका आप मान भर करके निकालिएगा तो इसका आंसर आएगा नौ, यानी कि ऑप्शन नंबर तिरपन का ए जो होगा बिल्कुल सही होगा। चलिए चौवन कर निम्नलिखित में से किसका दशमलव प्रसार शांत। अरे कितना बार कहा गया दो है पाँच है, अगर हर में आता है केवल दो पाँच रहता है तो सबका सब शांत होगा, नहीं रहता है कोई दूसरी संख्या आ गई या शांत होगा। खैर समझाने का टाइम नहीं है, वीडियो लंबा होते जाएगा, हमको ऑब्जेक्टिव का केवल आंसर मिलाना है। एग्जाम तो बीत चुका है, हमने जो लिखा है उसमें बदलने वाला नहीं है, इसीलिए चौवन का जो आंसर होगा देखा जाए, जब तोड़ने गया तो पता चलेगा कि इसका दशमलव प्रसार ग्यारह बटा जो एक सौ साठ है बिल्कुल शांत होगा, ठीक है। चलिए चौवन के बाद पचपन देखा जाए।
यदि Q एक धनात्मक पूर्णांक है तो निम्नलिखित में से कौन सा धनात्मक विषम पूर्णांक नहीं है? नहीं है कह रहा है, ठीक है। तो इस हिसाब से देखा जाएगा तो पचपन का ए जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। छप्पन देखा जाए, दो लगातार सम संख्याओं का मौसा, अरे कई बार बताया गया, खैर छोड़िए। अभी देखा जाए छप्पन का दो लगातार सम संख्याओं का आपको मौसा निकालना है, ध्यान देना है, तो इसका राइट आंसर होगा दो, यानी कि सी नंबर जो होगा करेक्ट होगा। संतावन देखा जाए, संतावन नंबर सवाल है कि एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का योग क्या होता है? एक परिमेय एक अपरिमेय भाई अपरिमेय होगा, यानी कि जो बी होगा बिल्कुल राइट। अंठावन नंबर देखा जाए, अंठावन नंबर सवाल है कि दो संख्याओं का गुणनफल छियासी सौ सत्तर है, यदि एच सी एफ सत्रह है तो एल सी एम क्या होगा? कुछ नहीं करना है, सत्रह से इसमें भाग कर दीजिए, बताया गया है आप लोगों को कई बार। तो खैर जब भाग कीजिएगा तो यह जो आंसर आएगा वह होगा आपका पाँच सौ दस, यानी कि डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। उनसठ देखा जाए, फिर पूछ रहा है कौन परिमेय संख्या, अरे परिमेय संख्या कई बार बोले जिसका रूट हट जाता है सब परिमेय। देखा जाए तो चौंसठ छत्तीस जोड़िएगा सौ, सौ का वर्गमूल कितना हो जाएगा दस, यानी कि ए जो होगा उनसठ का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अब आइए साठ नंबर सवाल देखा जाए। साठ नंबर सवाल, यदि तीस एक सौ तीस बराबर पचास पंद्रह गुना आठ प्लस दस एवं पंद्रह बराबर पाँच गुना तीन जोड़ दस जीरो सॉरी हो तो मसा इतना इतना क्या होगा, यानी कि आपको बताना है कि एक सौ तीस और पंद्रह का मसा क्या होगा। ऐसे भी आप समझ सकते हैं, जब मसा निकालिएगा तो आएगा पाँच, यानी कि बी नंबर। यह जो दिया है ना, इसके बारे में ज़्यादा मत सोचिए, सीधे आप यहाँ पे इसका मसा निकाल लीजिए, हो जाएगा। अब आइए इकसठ, यदि बिंदु आर ए कॉमा बी बिंदु P zero comma zero Q zero comma दो को मिलाने वाली रेखाखंड पर हो तो निम्नलिखित में से कौन सही है, ठीक है। तो कौन सही है, तो इसका जब मान निकालिएगा तो आएगा दो, यानी कि ए का मान क्या हो जाएगा दो, बी करेक्ट आंसर। बासठ, सरल रेखाओं x बराबर दो वाई बराबर माइनस तीन का प्रतिच्छेद बिंदु है। प्रतिच्छेद बिंदु पूछ रहा है, अर्थात यह कहाँ काटेगा एक दूसरे को, आपको यह बताना है। तो वही आंसर आएगा दो कोमा माइनस तीन, यानी कि ए नंबर, ठीक है। चलिए, अरे ये तो सवाल तिरसठ, टेन थीटा बराबर पंद्रह बटा आठ, साइन थीटा का मान क्या होगा। पिछले मैथ में ही भी वीडियो मैथ बना के डाले थे, बोले भी थे कई बार आया, खैर बनाना नहीं है, समय लग रहा है। टेन थीटा पंद्रह बटा आठ, टेन साइन का मान बताना है, हमको आशा है सबको इसको बना दिए होंगे, तो इसका राइट आंसर होगा पंद्रह बटा सत्रह, यानी कि सी जो होगा बिल्कुल करेक्ट। चौंसठ, यदि tan theta plus cos theta cot theta बराबर छः हो तो tan square theta plus cot square theta का मान आपको बताना है। तो इसका जो तिरसठ चौंसठ का जो राइट आंसर होगा, ध्यान दीजिएगा, एकदम बिल्कुल आसान सवाल है।
तो इसका आएगा चौंतीस, यानी कि डी जो होगा वह बिल्कुल सही आंसर होगा। आइए अगला सवाल देखा जाए, पैंसठ नंबर सवाल, या सौ क्वेश्चन तक जाना है, अभी तक पैंसठ तक आए हम लोग। <clears throat> यदि sec theta plus tan theta plus one बराबर जीरो हो तो sec theta minus tan theta का मान क्या होगा? बिल्कुल आसान सवाल है, पैंसठ नंबर क्वेश्चन, इसका राइट आंसर होगा माइनस एक, यानी कि बी जो होगा करेक्ट होगा। छियासठ, यदि साइन थीटा बराबर रूट तीन बटा दो तो cosec theta plus cot theta का मान क्या होगा? एकदम आसान सवाल है, सब कोई बना लिए होंगे। छियासठ का जो होगा, जो मान भर निकालिएगा तो राइट आंसर आएगा डी, यानी कि रूट तीन जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। सड़सठ, यदि रूट तीन टेन टू थीटा माइनस तीन बराबर जीरो तो थीटा का मान क्या होगा? पिछले वीडियो में बना कर डाले थे, यह भी सवाल था उसमें, देखिए कितना सवाल मैच कर रहा है। तो इसका जब मान निकालिएगा तो सड़सठ के जो नंबर है वो आएगा तीस डिग्री, यानी कि बी जो होगा बिल्कुल करेक्ट होगा। अड़सठ देखा जाए, यदि साइन थीटा बराबर कॉस थीटा तो थीटा का मान किस में बराबर होता है? इसका भी स्पेशल वीडियो बनाए थे कि किस थीटा के मान में साइन थीटा और कॉस थीटा का मान बराबर होता है। तो सब कोई जानते हैं कि साइन और कॉस में जब आते हैं तो पैंतालीस डिग्री में दोनों का मान आपस में बराबर होता है, यानी कि बी करेक्ट आंसर होगा। उनहत्तर, साइन तीस डिग्री जोड़ कॉस पैंतालीस डिग्री माइनस टेन साठ डिग्री बट्टा कॉट तीस डिग्री माइनस साइन पैंतालीस डिग्री माइनस साठ डिग्री। हालांकि इसको तो सब्जेक्टिव में होना चाहिए, लेकिन दे दिया है ऑब्जेक्टिव में, कोई दिक्कत नहीं है। उनहत्तर नंबर क्वेश्चन है, घबराने की कोई बात नहीं है। इसको जब हल किए होंगे आप लोग तो आया होगा माइनस एक, यानी कि उनहत्तर का मान हो गया, उनहत्तर का जो ऑप्शन हुआ वह ए नंबर बिल्कुल करेक्ट होगा। सत्तर, टेन तीस साइन तीस टेन कॉट साठ कॉसेक तीस, बोले थे इस पर निश्चित सवाल आएगा। का पूछ रहा है इतना का मान क्या होगा, तो इतना का मान निकालिएगा तो एक बटा रूट तीन, यानी कि सत्तर का एक करेक्ट आंसर। इकहत्तर, कॉस साठ डिग्री प्लस वन बट्टा कॉस साठ डिग्री माइनस वन बराबर क्या होगा? ध्यान देना है, एकदम आसान सवाल है, मान भरिए निकाल लीजिए, ठीक है। तो इसका जब मान भर के निकालिएगा तो इकहत्तर नंबर का जो आंसर आएगा वह होगा माइनस तीन, यानी कि डी जो होगा वह बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, कोई दिक्कत। अब आइए अगला क्वेश्चन पे चला जाए। बहत्तर, यदि ए बट्टा पाँच बराबर बारह डिग्री हो तो इतना का मान क्या होगा? थ्री कॉसेक स्क्वायर ए का मान क्या होगा? ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है, आसान आराम से आप निकाल सकते हैं, कोई सोचने वाली इसमें बात नहीं है। इसको जब आप निकालिएगा तो बहत्तर का इसका मान आएगा चार, यानी कि सी जो होगा वो बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। अब आइए तिहत्तर नंबर क्वेश्चन देखा जाए। कैसे करा है, साइन चौवन डिग्री माइनस कॉस छत्तीस डिग्री। आपको बोले थे कि दोनों ध्यान दीजिएगा, चौवन छत्तीस जोड़ने पे नब्बे, प्लस में रहेगा तो एक, माइनस में रहेगा तो जीरो, यानी कि इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बहत्तर का, बहत्तर नहीं सॉरी तिहत्तर, तिहत्तर यदि प्लस में है तिहत्तर, साइन चौवन डिग्री माइनस कॉस छत्तीस डिग्री का मान क्या होगा? क्या होगा? जीरो। कोई दिक्कत? अब ध्यान देना है। चौहत्तर नंबर सवाल, तो चौहत्तर नंबर सवाल कह रहा है कि कॉस एक डिग्री, कॉस दो डिग्री, कॉस तीन डिग्री, ऐसे करते करते आपको जाना है कॉस नब्बे डिग्री तक, और आपको नब्बे डिग्री तक जाने के बाद बताना है इसका मान क्या होगा। ठीक है, तो इसमें कुछ ज़्यादा सोचने की बात नहीं है, इसका आंसर हो जाएगा जीरो, यानी कि ए जो होगा करेक्ट होगा। ठीक है, पचहत्तर, कॉस सैंतीस डिग्री साइन तिरपन डिग्री प्लस कॉट चौंतीस डिग्री बट्टा टेन छप्पन डिग्री का मान क्या होगा? ठीक है, आराम से हम लोग निकाल सकते हैं, ये भी बताए। जैसे यहाँ देखिए, यहाँ देखिए जोड़िएगा नब्बे, यहाँ जोड़िएगा नब्बे, कुछ करना नहीं है, यह एक हो जाएगा, यह एक हो जाएगा, काट दीजिएगा, जोड़ दीजिए दोनों को, आराम से इसका आंसर आ जाएगा दो, यानी कि पचहत्तर का जो दो है वह सी नंबर जो ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। ठीक है, छिहत्तर, टू इंटू साइन पैंतालीस डिग्री माइनस कॉस पैंतालीस डिग्री का मान क्या होगा? साइन पैंतालीस कॉस पैंतालीस, कोई बड़ी बात नहीं है, आराम से हम लोग निकाल सकते हैं। तो इसका आ जाएगा जीरो, यानी कि छिहत्तर का ए। ठीक है, अब रहा बात, कुछ लोग बच्चे हमारे सोच रहे होंगे कि आज वीडियो बन रहा है, आज डाल रहे हैं, तो बाबू खुद हम तेरह से बाहर थे इसीलिए वीडियो लेट से बनाए, आज से फिर यह प्रक्रिया रेगुलर हो जाएगी, कोई बात नहीं है। आप लोग अपना अगले एग्जाम की तैयारी करते रहें, इस पर विशेष अभी ध्यान नहीं दिए, आराम से एग्जाम दे के आइए, उसके बाद अपना मिलाते रहिएगा। ठीक है, आखिर तो अब कुछ बदलने वाला है नहीं। चलिए, ये भी सवाल उस दिन बनाया है वीडियो में, करा है कि सेवन कॉसेक स्क्वायर थीटा माइनस सात कॉट स्क्वायर थीटा का मान क्या होगा? तो सबको जानता है, सेवन को कॉमन ले लीजिए, cosec square theta minus cot square theta बराबर एक, यानी कि सात जो होगा बिल्कुल राइट आंसर होगा। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन देखा जाए, यदि साइन अड़तालीस डिग्री बराबर पी हो तो टेन अड़तालीस डिग्री का मान क्या होगा? बहुत अच्छे, कई बार बनाया गया। खैर अठहत्तर का ए जो होगा बिल्कुल राइट आंसर होगा। उनासी देखा जाए, ये टेन सत्ताईस डिग्री इंटू टेन तिरसठ डिग्री बराबर साइन ए हो तो ए का मान होगा। ठीक है, आपको ए का मान निकालना है, सेवेंटी नाइन का ध्यान देना है। तो सेवेंटी नाइन का जो आंसर होगा वो आप निकालिए, खूब आराम से मान रख करके निकाल सकते हैं, नाइन्टी माइनस थीटा वाला पे चले जाइए आराम से। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी, यानी कि नब्बे डिग्री। ठीक है, और भाई अस्सी नंबर सवाल, जल्दी जल्दी, sine square ninety minus theta plus sine square theta बट्टा cosec square theta into ninety minus theta minus tan square theta का आपको बताना है मान क्या होगा। ठीक है, ध्यान देना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह निकलेगा एक, यानी कि ए नंबर बिल्कुल करेक्ट होगा। इक्यासी, यदि पी एक्स बराबर three x cube plus x square plus two x plus पाँच कॉमा क्यू एक्स बराबर x square plus two x plus one से भाग दिया जाए तो भागफल का घात क्या होगा। आपको भागफल का घात पता करना है, ठीक है। इसको जब आप हल कीजिएगा तो इसका आएगा एक, भागफल का घात, यानी करेक्ट आंसर होगा ए। बेरासी, यदि बहुपद जी एक्स इतना इतना में जी माइनस वन का मान क्या होगा, यानी कि जी के जगह पे इसका मान रखिए, आराम से इसको हल कर लीजिए। हल कीजिएगा तो आएगा इसका आंसर बारह, यानी कि बी जो होगा बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है। तिरासी, बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस सोलह के शून्यक, उस दिन के वीडियो में बताया गया है, देख सकते हैं आप लोग, एकदम हल्का सवाल है, सब कोई जानता है। इसका जो राइट आंसर होगा वह प्लस चार माइनस चार, यानी कि ए जो होगा वह बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चौरासी देखा जाए, एटी फोर नंबर क्वेश्चन करा है, यदि P x x square minus three x plus पाँच के शून्य अल्फा और बीटा हो तो four into alpha plus beta का मान क्या होगा, है ना। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा बारह, यानी कि ए नंबर। पचासी देखा जाए, द्विघात समीकरण x square minus nine x बराबर टू ए के शून्यकों का गुणनफल माइनस आठ हो तो अल्फा ए का मान क्या होगा, ठीक है। पचासी में आपको ए का मान कह रहा है निकालने के लिए, तो इसका राइट आंसर होगा चार, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही होगा। छियासी देखा जाए, यदि बहुपद पी एक्स का एक शून्य माइनस एक हो तो पी एक्स का गुणनखंड होगा, आपको पी एक्स का गुणनखंड बताना है, तो पी एक्स का जो गुणनखंड होगा वो जब आप हल कीजिएगा छियासी नंबर सवाल को, जब पी एक्स का गुणनखंड निकालना हो तो इसका जो राइट आंसर आएगा एक्स प्लस वन, यानी कि बी जो होगा बिल्कुल सही होगा। सतासी, निम्नलिखित में से किस द्विघात समीकरण के शून्यकों का योग माइनस तीन एम गुणन शून्यकों गुणनफल इतना है, दिया alpha plus beta alpha minus into beta का मान, द्विघात समीकरण निकालना है, आराम से आप निकाल लीजिए, तो आएगा x square plus three x plus two, यानी कि ए जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अट्ठासी, यदि अल्फा बीटा गामा त्रिघात बहुपद a x cube plus b x square plus c x plus d के शून्यक हो तो निम्नलिखित में अल्फा बीटा और गामा का मान होगा, आपको ही ना बताना है, तो फार्मूला इसे भी जानबे करते हैं आप लोग, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा माइनस माइनस डी बटा ए सी नंबर, ठीक है। अब आइए नवासी नंबर दिया है, वाई बहुपद y square minus three y plus one into y to the power four minus four y cube plus y square plus three y का घात क्या होगा। घात निकालने के लिए आपको बताया गया था, भूले गए तो होंगे नहीं, भूले तो नहीं होंगे, सही सही बनाए होंगे। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा सात, इसको जब हल कीजिएगा तब आएगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाए कितना, बी नंबर, एटी नाइन का बी, ठीक है। कोई दिक्कत।
नब्बे करा three x minus two y plus बारह एवं फोर एक्स माइनस पाँच वाई प्लस सोलह हो तो आपको एक्स वाई का मान निकालना है, हल कर लीजिए, निकल जाएगा आराम से। ठीक है, तो नब्बे का जो राइट आंसर होगा वह ए, अर्थात एक्स बराबर चार वाई बराबर जीरो। इक्यानवे देखा जाए कि यदि किसी पहिए की त्रिज्या इतनी है तो दो चक्कर में कितनी दूरी तय करेगी, चक्कर वाला सवाल है। ठीक है, तो दो चक्कर में वह दस मीटर की दूरी तय करेगी, यानी कि ए नंबर सही आंसर होगा। बानवे देखा जाए, यदि केंद्र ओ और त्रिज्या आर वाले वृत्त में कोण ए ओ बी बराबर थीटा हो तो चाप की लंबाई क्या होगी। तो चाप की लंबाई थीटा बटा बताया गया था आपको, बोलिए थीटा बटा एक सौ अस्सी पाई आर, उसी आधार पे आप इसका जो राइट आंसर होगा वह सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बानवे। तिरानवे देखा जाए, यदि आठ सेंटीमीटर त्रिज्या के एक ठोस गोले से एक सेंटीमीटर त्रिज्या कितनी गोलियां बनाई जा सकती, कितनी बार बनवाया सवाल ही है ना, दोनों का आयतन में भाग कर दीजिए तो आठ, यहाँ एक त्रिज्या दिया हुआ है, हल कीजिएगा तो ऐसे भी आठ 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 तीन बार कर लीजिए, एकदम आसान सवाल है। तो तिरानवे का जो राइट आंसर होगा वह पाँच सौ बारह। ठीक है, चौरानवे करा है एक शंकु के आधार का व्यास दस सी एम है, इसकी ऊंचाई बारह सी एम है, तो इसका आयतन क्या होगा। शंकु का आयतन निकालना है, त्रिज्या ऊंचाई सब कुछ दिया है, फार्मूला लगाइए, आराम से बनाइएगा तो आएगा सौ पाई, यानी कि सी जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। पंचानवे, एक धातु के पाइप की बाह्य त्रिज्या चार सी एम, आंतरिक त्रिज्या तीन सी एम है, तो लंबाई दस सी एम है, तो धातु का आयतन होगा। आपको आयतन निकालना है, सब कुछ दिया हुआ है, पाइप के पाइप के बारे में बताया गया होगा, तो इसका जो आंसर होगा दो सौ बीस आएगा, यानी कि बी नंबर जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, छियानवे नाइन्टी सिक्स करा एक शंकु और एक बेलन के आधारों के क्षेत्रफल समान है तो उनके वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल भी समान है, तो बेलन की ऊंचाई दो मीटर है तो तिर्यक ऊंचाई क्या होगी। ठीक है, तो आप जब आराम से मान भर लीजिए निकल जाएगा, तो निकालिएगा तो इसका आएगा चार मीटर, यानी कि सी जो होगा करेक्ट आंसर होगा। अब आइए, यदि किसी घन का आयतन 125 सेंटीमीटर क्यूब है तो घन का किनारा और विकर्ण का अनुपात क्या होगा। अरे किनारा निकालना है, विकर्ण निकालना है, किनारा को ऊपर कर लीजिए, नीचे विकर्ण हो जाएगा, आराम से मान भर करके निकाल लीजिए तो संतानवे का इसका मान आएगा एक अनुपात रूट तीन, यानी कि ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। अंठानवे कह रहा है यदि किसी अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल चार सौ बासठ सेंटीमीटर क्यूब है तो व्यास क्या होगा। आपको व्यास निकालना है। ठीक है, सब कुछ दिया है, इसका आंसर जो आएगा वह चौदह सी एम, यानी कि बी होगा वह करेक्ट होगा।
निन्यानवे, दो बेलनों की त्रिज्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन है तो उनकी ऊंचाइयों का अनुपात पाँच अनुपात तीन है, तो आयतनों का अनुपात क्या होगा? अरे एकदम हल्का सवाल है। निन्यानवे का जो होगा वह चार अनुपात नौ आ जाना चाहिए। हाँ ऊंचाई ठीक है चार अनुपात नौ, यानी कि सी जो होगा वह बिल्कुल सही होगा। ठीक है, और लास्ट कह रहा है यदि किसी गोले की त्रिज्या तिगुनी हो जाती है तो आयतन कई गुना होगा? आयतन क्यू होता है, सबको पता है। तीन का क्यू कर लिए, तीन तिरका नौ तिरका सत्ताईस, यानी कि सत्ताईस गुना। डी जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, धन्यवाद।